नमस्कार में हुदिवे भिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है 17 सितमबर दिन मंगलवार खबरों के अबढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर आज विस्व कर्मा पूजा के अफसर पर सीम नितीस और राजिपाल ने दीबधाई सेक्शन अभागने सरकारे स्कूलों के बुनियादी जरूरतों के मरम्मत के लिए जारी किये रुपए आज से शुरू है पत्री पॉक्स का मेला जाने कैसे रहे गी विवस्था रोजगार के अफसर तलास रही युवाओं के लिए बिहार सरकार दे रही हर महीने हजार रुपए ऐसे छिपाव सकते हैं आप अपने वाट्सेप चैट स्रद्धा कपूर पंकस्त रिपाठी और राजकुमार राव की फिल्म हिस्त्री टू ने तोरा रिकॉर्ड आकाउस चोप्या ने धुनी के स्याथ का सुनाया ये मज़दार कस्था अब चले बढ़ते हैं अब तक के 25 बरी खबरों की और विस्तार से इस टेट बैंक आफ प इंडिया ने निकाली भरती जल्द करें आविधन इस्टेट बैंक आफ इंडिया ने 511 पदों पर भरत निकाली है ये भरती डिप Selurunk разб इसके आधिकारिक वेबसेट sbi.co.in पर जाकर आविदन कर सकते हैं आविदन प्रक्रिया सुरू है और आविदन करने के इंतिमतारी एक चार अक्टूबर है इस भर्ति के लिए जरूरी है को मिद्वारों ने किसी मानिता प्राप्त संस्थान से बी टेक या बी या आई टी य नर्धारित की गई हैं भर्ति से संबंधित सर्थीक और दित जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसेट को देख सकते हैं रोजगार के अफसर तलास रही युवाओं के लिए भी हर सरकार दे रही हर महीने हजार रुपै रोजगार के अफसर तलास रही युवाओं के लिए प्रदेश सरकार स्विम सहायता भत्ता योजना चला रही है इसका संचालन मुख्यमंत्री निस्टे स्विम सहायता भत्ता योजना के तहत किया जा रहा है इसके लिए जरूरी है क्यों मिद्वार की आयू सीमा 20-25 वर्स के बीच में होनी चाहिए और उन्होंने बारवी पास किया हो इस योजना का लाब उठाने के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसेट पर जा सकते हैं इसकी आधिकारिक वेबसेट आप हमारे स्क्रिन पर देख सकते हैं यहां आविदन करने के बाद आपको अपने जले के DRCC आफिस जाकर अपने कागजातों का सत्यापन करवाना होगा बिहारी बात्रे स्पेसल में आज हम बात करेंगे आफ़ताब सेठी के बारे में एक सेवा निवरित भारती राजनाइक है इनका जन्म आज के दिन वर्स 1943 में बिहार के पटना में हुआ था इन्होंने ग्रीस वियतनाव और जापान में भारत के राजदूद के रूप में कारी किया है भारत सरकार के अधीन ये और भी कई बरे पद संभाल चुके वर्स 2015 में इन्हें Grand Cordon of the Order of the Rising Sun से भी सम्मानित किया जा चुका है आज विस्व कर्मा पूजा के अफसर पर सीम नितीस और राज़िपाल ने दी बधाई आज पूरे देस में हर सो लास के साथ विस्व कर्मा पूजा मनाई जाएगी इस अफसर पर सीम नितीस और प्रदेस के राज़िपाल विस्व नाथ आलेकर ने प्रदेस और देस वासियों को बधाई दी है आज के दिन अभियंत्रों मोटर वाहन और तकनीकी चीजों की पूजा की परमपरा है ये दिन दुनिया के पहले सिल्प कार विस्व कर्मा को समर्पित होती है बड़े से बड़े कार खानों में या छोटे से छोटे रिक्से वाले भी आज के दिन अपने वेब साइक यंत्रों की पूजा करते हैं कई जगों पर प्रदेश में आकर्सत पूजा पंडाल भी तयार किये गए हैं, बाजारों में कई दुकाने आज सजी हुई दिखाई देंगे, 18 सितंबर से लग रहा बिहार सरस मेला, 22 से भी अधिक राज्यों के लगेंगे स्टॉल, पटना के ग्यान भवन में 18 से 27 सितंबर तक बिहार सरस मेला कायोजन होने जा रहा है, इस मेले में लोक कला संस्कृती, परमपर और व्यंजन को बढ़ावा दिया जाएगा, इस मेले का उधगाटन ग्रामेन विकास मंत्री स्रवन कुमार करेंगे, इस मेले में 130 से अधिक स्टॉल लगाए जा रहे हैं, यहां बिहा समेत 22 से भी अधिक राज्यों के महिला उध्यमी अपने उत्पाद और सिल्प प्रस्तूत करेंगी, मेला रोज सुबह 10 बजे से साम के 8 बजे तक खुला रहेगा, बिहार सरस मेला कायोजन 2018 से साल में दो बार किया जाता है, पिछले साल के पहले संस्करन में 2 करोर 92 लाक सक्षव भाग ने प्रदेश के हर सरकारी सकूल के खाते में 50,000 रुपए की रासी भेजी है, इन पैसों से प्रदेश के सरकारी सकूलों में कई चीज़ों के मरम मत की जाएगी, जिसमें सकूलों में पंखे, बल्ब, बेंच, डिस्क, फर्स और सो चाले आदी के मरम मत सामिल सबी स्कूलों में इस काम की निग्रानी संबंधित जिले के DM करेंगे स्कूलों में ये पैसे ट्रांसफर करने के बाद सक्षा विभाग ने कहा है कि ये रासी मरम मत जल जमाव और बुनियादी जरूरतों से जुरे कारियों के लिए हमेशा उपलब्ध रहेगी जिसे समय समय पर स्कूल प्रसासन अपने अस्तर पर छोटे मोटे काम करवा सकेंगे आने वाले एक साल में बिहार की इंजिलों में बरहेंगे रोजगार के अवसर बिहार में बीते को समय से कई ग्रूप्स ने इन्वेस्टमेंट किया है जिसमें ब्रिटैन या पेप्सिको टाटा ग्रूप की ताज होटल से लेकर हेल्थ केर में मिदानता तक सामल है बिहार को 2022-24 के बीच 12,000 करूर रुपए के इन्वेस्टमेंट प्रपोजल मिल चुके है इसकी जानकारी सरकारी आंकरों से मिली है आने वाले को चालों में पठना के साथ-साथ मुझपर पुडवेसाली और पश्चिमी पूर्वी चंपारन में नौकरी के मौके बढ़ने की संभावना है इन जलों में कई कंपनिया अपनी फैक्टरी लगाने जा रही है और आने वाले एक साल में प्राइवेट सेक्टर में लाको रोजगार के अफसर बढ़ रहे है इसके लावे आई-टी सेक्टर में भी अगले वर्स तक 2000 करूर रुपे तक का निवेस करने की तयारी है विभागी निर्देश के बाद अफसरों ने आई-टी सेक्टर से दुरी कंपनियों को अमंतरित करने का प्रस्ता अवे तयार किया है आज से शुरू है पित्री पक्ष का मेला जाने कैसी रहेगी विवस्था आज से पित्री पक्ष सुरू है हालांकि पहला स्राद 18 सितंबर से शुरू है इस अफसर पर आज से लेकर 2 अक्टूबर तक गया में पित्री पक्ष मेले को लेकर कई तयार या और लोगों के सुरक्षा के खास अंतजाम किये गए है गया में सरुवरों और देव घाट में SDRF कोता खोर, लाइव जैकेट और नाव आदे की पूरी उपलब्दिता रहेगी तीर्थ यात्रियों के लिए टेंट सिठी का नर्मान किया गया है जहां 2500 बेट की व्यवस्था है यहां यात्रियों के निहसुल्क ठहरनी की व्यवस्था की गई है इसके रावे समसान घाट से लेकर गया जी डैम तक एक समय में 1,7,40,000 से 50,000 लोगों के एक साथ बैट कर तरपन करने की व्यवस्था भी की गई है साथ ही तेर्थ यात्रियों के लिए बिहार स्टेट टूरिस्म डिवलप्मेंट कॉर्प्रेसन लिम्टेर ने कई तरह की टूर पैकेज लॉंच की है जिसकी जानकारी आप इसके आधिकारे पैपसाइब पर जाकर देख सकते हैं यदि आप घर बैठे ही पिंडदान करना चाहते हैं तो परिटन विकास निगम ने इपिंडदान पैकेज की भी ववस्ता की है इसके लावे पिंडदान और अन्य परवित वहारों में भीर भार को देखकर गया और पटना के बीच एक जोरी मेमू पैसेंजर स्पेसल ट्रेन स सुने तीन छे पांच है सुने तीन छे पांच पांच का परविचालन कराने का भी फैस्ता लिया गया है यह स्पेसल फेन गया और पटना के बीच 16 सितंबर से 31 दिसंबर तक चलाई जा रही है पटना में सेक्षकों की नौकरी पर मनरा रहा खत्रा सेक्षव विभाग कर सकता है कारवाई जो लोग बीपी असी के माध्यम से सेक्षव बन गया है लेकिन सीटेट में 60 प्रदीसत से भी कम अंक प्राप्त हुए है उनकी नौ 18 फीज़ी से भी कम अंक आये थे वे भी परिक्षा पास करके सिक्षक बन गया है जिसके बाद सिक्षव भाग अब ऐसे सिक्षकों की जांच कर रहा है सीटेट में 60 प्रदीसत से कम अंक लाने वालों के प्रमान पत्र की जांच डीपी और स्थापना कार्याले में की जा रह ही जै कि ऐसे शिपा सकते हैं आप अपनी वॉट्सअप चर्ट में अपने चार्श को हाइड करने के लिए एक नई ट्रिक पस जिए इस ट्रिक से आप अपना अर्काइव कीये बिना ही चेट को ठ्शपा सकते हैं चार्टो हाइड करने के लिए अपने एंड्रोइट fnesPPower ओ करें और कंटिनियू उपर क्लिक करें लोकी गई चैट्स के वल आपके बायो मैट्रिक्स से ही उपन होगी और नोटिफिकेशन में वाट्सेप वन न्यू मैसेज दिखाई देगा वाट्सेप को अनलॉक करने के लिए लॉक्ड चैट फोल्डर में जाए और तीन डॉट्स पर टैप करके अनलॉक आप्सन चुने नवोदे विद्याले में प्रवेश परिक्ष्षा के लिए आविधन के इंतम्तिथी में हुआ वस्तार जवहर नवोदे विद्याले में सत्र 2026 में क्लास छटी में प्रवेस के लिए आविदन के अंतन्तिति को बढ़ा कर 23 सितंबर कर दिया गया है आविदन करने वाले अभ्यरतियों को जरूरी है कि वे पांच भी क्लास में नियमित परहाई कर रहे हो आपको बढ़ा दे कि इस परिक्षा का यौजन अगले वर्ष 18 जन्वरी को किया जाएगा नवोदे विद्याले में नामंकन के लिए चुक मिद्वार आविदन कर सकते हैं बेती बचाओ बेती पढ़ाओ से प्रदेश की करीब 3 लाख बेतियां होई सेक्षत प्रदेश के 2.98 लाख बेतियां बेती बचाओ बेती पढ़ाओ यौजना से सक्षत होई है इन मेंसे कई बच्चियों ने बीच में अपनी पढ़ाई छोड़ दी थी लेकिन इस यौजना की मदद से इन्हें सुरक्षा दिया गया ताकि वे अपनी आगे की पढ़ाई पूरी कर सके ये आकरे दो वर्सों की हैं जिसे महिला एवं बाल विकास मंतराले द्वारत जारी किया गया है इसमें सबसे ज्यादा संख्या वेसाली के बेटियों की है इस दिले से करीब 34,543 बेटियां ऐसे यौजना के जरिए सक्षा से जुरी और सक्षित होई है मालूम हो कि एक समय था एक ऐसा समय भी था जब 2015 में वेसाली देशपर में एक लैंगिक सम्वेदन सील जिले के तौर पर चैन किया गया पटना स्पोर्ट्स कॉंपलेक्स में स्पोर्ट क्लाइंबिंग ट्रेनिंग कोर्स की हुई शुरुआत बेहर सरकाल खेलों को बरहावा देने के लिए लगातार कई कोर्सों से कर रही है अब इसी करी में 25 सितंबर से पट्टा में पाटले पुत्र स्पोर्ट कॉंग्पलिक्स में स्पोर्स क्लाइम्बिंग ट्रेनिंग कोर्स के शुरुवात होगी ये कोर्स ओलंपिक खेल स्पोर्ट क्लाइंबिंग पर किंद्रित है और इसमें खिलारियों को बेसिक और एडवांस क्लाइंबिंग तकनीक है सुरक्षा उपकरन का उपयोग और खेल के नियमों की जानकारी दी जाएगी इच्चो खिलारे इसके लिए रेजिस्टेशन करवा सकते हैं रेजिस्टेशन के लिए 300 रुपय का सुलक है और ट्रति भागियों को क्लाइमिंग और पीटी सूज लाना निवारे है ये कोर्स सुरुवाती और अनुभवी क्लाइमबर्स दोनों के लिए खुला है गूगल फॉर्म के माधियम से आप रेजिस्टेशन कर सकते हैं स्रद्धा कपूर पंकस्तरी पाथी और राजकुमार राव के फिल्म इस्तरी टू ने 12 रेकॉर्ड हॉरर कॉमेडी फिल्म इस्तरी दो बॉक्स ओफिस पर तावरतूर कमाई कर रही है फिल्म को रिलीज हुए कई दिन हो चुके हैं बावजुद इसके थीटर्स में हाउसफूल दिखाई दे रहे हैं इस फिल्म में बिहार के पंकस्तरी पाथी राजकुमार रावर स्रधा कपूर ने अपनी एक्टिंग से सबका ध्यान अपनी तरफ आकरसित किया है ये फिल्म कई बारे स्टार्स को फिल्म को पीछे छोड़ चुकी है इस फिल्म ने उरी के रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया है उरी फिल्म ने अपने पांचवे वीकेंड में 12.37 करूर रुपे की कमाई की थी वहीं इस फिल्म में 16 करूर रुपे की कमाई की है फिल्म का कुल कलेक्शन अब 580.18 करूर रुपय हो चुका है अगर आपने इस तरी फिल्म देखी है तो आपको पंकस्त्री पार्थी के एक्टिंग कैसे लगी हमें कॉमेंट में लिक कर जरूर बताएं अब मुझपरपूर के अलावे प्रदेश के 13 जलों में भी बरे अस्तर पर होगी लीची की खेती अब तक बिहार का मुझपरपूर जला राष्ट्य ही नहीं बलके अंतर राष्ट्य अस्तर पर भी लीची की भूमी के नाम से प्रसद था लेकिन अब बिहार के अने जिलों में भी बरे अस्तर पर लीची के बगान नगाने की तैयारी है मुझापरपूर पूर्वी चमपारण और समस्तिपूर के बाद अब बांका औरंगा बाद जमूई पुर्णिया पूर्वी चमपारण मध्यपूरा सीतामरी पश्चिम चमपारण मधुबनी कटिहार और अडिरिया में भी बरे अस्तर पर लीची के पैदावार की तैयारी है राष्ट्रे लीची अनुसंधान केंद्र के सर्वे में पता चला है कि प्रदेश के 13 जिलों की मिट्टी लीची के लिए उप्योगत है बिहार में करीब 50,05,441 हिक्टर भूमी पर लीची की खेती की जा सकती है वेवसाइक पाठिकरम में नामंकर नेने वाले कॉलेजों के सेक्षने का अधार भूत सरचना की होगी जांच प्रदेश में जो माननेता प्राक्त महाविद्यालाई या अंगीभूत कॉलेज वेवसाइक पाठिकरम चला रहे है उनके सेक्षनिक आधारवू सरचना की जांच की जाएगी इसके लिए इन कॉलेजों के कुलपतियों को राजभवन सचीवाले ने निरदेश चारी किया है क्योंकि वेबसाइक पाठेकरम जैसे BBA, BCA और BMS जैसे कई विस्यों में नामंकन के लिए सेक्षिक सत्र 24-25 में सरसर्त अनुमती दी गई है वेबसाइक पाठेकरम में नामंकन लेने वाले सभी कॉलेजों को अखिल भारती तखनीके सक्षा परिस्तत यानी AICTI से मानता प्राप निर्धारित सर्तों का पालन करना जरूरी है जो कॉलेज इन मानकों को पूरा नहीं करेंगे उन्हें आगामी वर्स से अपने कॉलेज में वेबसाइक पाठेकरम में बच्चों के नामंकन के लिए नहीं दी जाएगी आज का अधिक्तम तापमान कुछ जगों पर 30 से 32 डिगरी तो कुछ जगों पर 32 से 34 डिगरी रहने की संभावना है नीट पेपर लीक मामले में दो सातिरों की हुई गरफतारी नीट पेपर लीक मामले में दो और सातिरों को पटना से गरफतार किया गया है इनके पास इसे तीन मोबाइल फोन भी जबत हुए है मिली जानकारी के मुताविक जिन लोगों को गिरफतारी हुई है इन्होंने मुख्य आरोपे से करीब डेट घंटे तक इस मोबाइल फोन से बात चीत की थी जिस से अब मोबाइल के CDR खंगाली जा रही है इस गिरफतारी के बाद प्रभारी थाना अधिया अक्षिदानापुर ने बताया है सरगना को सरक्षन देने और भगाने का रोप है राजधानी पटना के दानापुर सुल्तानपुर से नौकरी के नाम पर मोटी रकम वसूलनी के आरोप में जार्खंड नामकुम पुलिस ने ग्रफतार किया है सीधा मरी के पुनौरा धाम मंदिर के आसपास परिटक अस्थल विक्सत करने की प्रक्रिया हुई शुरू सीधा मरी के पुनौरा धाम मंदिर के आसपास एक बहतर परिटक अस्थल विक्सत करने के लिए 50 एकर भूमी अधिग्रहन की प्रक्रिया शुरू हो गई है राजे मंत्री परिशत की स्विक्रिती के बाद परिटन विभाग और जिला प्रसासन ने भूमी अधिग्रहन के दिसा में काम करना शुरू कर दिया है परिटन सची ब्लोकेस कुमार सिंग ने असल निरेक्षन कर भूमी चनहत की और आविशक कारवाई के नरदेश दिये हैं पुनौरा धाम की परिटन सुविधाओं के विकास के लिए 72.47 करूर रुपे की योजना स्विक्रित की गई है जिसमें परिक्रमापत, सीता वाटिका, लवकुस वाटिका और अन्यस विधाओं का निर्मान सामिल है इस परियोजना से परिटकों की संख्या बरहेगी और अस्थानी रोजगार के अवसर स्रेजित होंगी प्रदेश के सरकारी स्कूलों में 25 सितंबर को होने वाली अर्ध वार्षिक परिक्षा हुई रद बिहार के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के लिए एक जरूरी खबर सामने आई है दरसर प्रदेश के सभी सरकारी स्कूलों में 25 सितंबर को जीवतिया पर्व के दिन अर्थ वार्चक परिक्षा होने वाली थी लेकिन अब सिक्षव विभाग ने पत्रित जारी करके इस दिन होने वाली परिक्षा को रद कर दिया है अब ये परेक्षा 26 सितंबर को आयोजत होगी, आपको बदा दे कि 25 सितंबर को होने वाली परेक्षा को लेकर सिक्ष्वक संगठनों ने भी विरोध गिया था पी एमोडि को स्यम नितीस अमेट कई दिगस नेताओं ने जंदन की दी बधाई आज पीय मोडि का जंदन है भारति जंता पाट्रि जंदन के अपसर पर उन्हें बधाई दी है इस अबसर पर सियम नितीस ने और डाजेपाल ने भी प्रधान मंत्री को जन्दन की सुबकामना और बधाई दी हैं उन्होंने प्रधान मंत्री के स्वास और दरखायू होने की कामना भी की है सेम्नितिस के लावे ग्रे मंत्री अमित साथ जेपी नड़ा समित कई दिग्ज नेताओं ने भी उन्हें बधाई दी प्रधान मंत्री को उनके जन दन पर आप क्या बधाई संदेश देना चाहते हैं हमें कॉमेंट में लिखकर जरूर बताए 19 सितंबर से राज़त के सिदसिता अभियान की होगी शुरूआत 19 सितंबर से राज़त अपनी सिदसिता अभियान शुरू करने वाली है पहले इस अभियान के आरंभ होने की तारीक 18 सितंबर थी हालांकि अब इसकी तारीक को एक दिन आगे कर दिया गया है इस अभियान के शुरुआत लालु प्रसाद याद अब करने वाले हैं। इस संबंध में राज़त प्रवक्ता एजाज एहमद ने जानकारी देते में बदाया है कि राज़त की सदसता अभियान के शुरुआत 19 सितंबर को राज़त की राश्ट्री अधियक्स लालु प्रसाद राश्ट्री पदाधिकारी और दिल्ली काई के पदाधिकारी राश्ट्री अधियक्स के समक्स सदसता लेंगे। आकास चोपरा ने धोनी के साथ का सुनाया ये मज़िदार कस्ता सलामी बल्ले बाजों में से एक आकास चोपरा और धोनी ने मिलकर घरेलो क्रिकेट में जमकर खेला है हाली में आकास चोक्रा ने अपने और धोनी के साथ बिताए पल को ज़्याद करते वे एक किस्ता साजा किया उन्होंने बताया कि धोनी उनके एक्स रूम पार्टनर रहे हैं और उनके लिए धोनी ने एक महीने तक चुकें त्याग दिया था क्योंकि आकास वेजिटेरियन थे राज्च मानी ने के यूटूब चैनल पर उन्होंने बताये कि उनका फोन हमेशा बसता रहता है लेकिन धोनी कभी नहीं उठा थे वो रूम सर्विस में कॉल करने में सर्माते थे पूरे एक महीने के लिए उन्होंने वेजिटेरियन खाया था कई कारणों से दर्ज है भारत के तहास में आज की तारीख आज केही दिन वर्ष 1948 में हैदराबाद यासत का भारत में बिलेफ वा था आज के दिन वर्ष 1989 में दक्षुन भारती राजनीतिक दल द्रविड मुनेतरे करगम की अस्थापना हुई थी आज के दिन वर्श 1912 में स्रीलंका के बीच पहला क्रिकेट टेस्ट मैच खेला गया था आज के दिन वर्श 1916 में भारतिये तेल एवं प्राकृतिक गैस आयो का गठन हुआ था आज के दिन वर्श 1937 में सिता कान्त महापात्र का जन्व हुआ था ये उरिशा भासा के प्रसिद साहित्यकार है वंदे भारत सिलीपर ट्रेनों को लेकर किया जा रहा है ये फरजी दावा X-Platform पर एक ट्वीट में दावा किया जा रहा है कि वंदे भारत सिलीपर ट्रेनों के अनुबंध में 50% की लागत वृधि की गई है वही ट्रेनों की संक्या 200 से घट कर 133 हो गई है लेकिन आपको बता दे कि 50% की कीमत वृधि का ये देवा फरजी है उच मांग को लेकर प्रती ट्रेनों की कोचुंग की संक्या 16 से बढ़ा कर 24 कर दी गई है सवाल है ते हास भ्यारत स्पेसल, विज्ञान कर इंटरफेर्स और भुगोस रहेंगे पूछे के 5 सवालों में आपने कितना सहीं उतर दिया या हमें कॉमेंट में लेकर जरूर बताए तो हमारा पहला सवाल है हाली में कौन भारत की पहली A.C.I.E. स्कूली छात्र चैंपियन बनी है ओप्शन ए दीपा पाठक ओप्शन भी अंजली सर्मा ओप्शन सी है दिपाली थापा ओप्शन डी अनुमलिक इसका सहीं तर दिपाली थापा हाली में राश्ट्री बन सहीद दिवस का मनाय गया है ओप्शन ए 12 सितंबर ओप्शन भी नौ सितंबर ओप्शन सी है 11 सितंबर ओप्शन डी दस सितंबर इसका सहीं तर ए 11 सितंबर हाली में किस राजे में पांच ने पॉस्कों को फास्ट ट्रैक कोर्ट स्थापित किये जाएंगे आप्सन है इमाचल प्रदेश आप्सन भी है महाराष्ट आप्सन सी पश्रिम बंगाल आप्सन भी हरियाना इसका सही तरह पश्रिम बंगाल बिहार में खिलजी बंच के सिक्के कहां से मिले हैं? आप्सन है लोरिया चमपारन आप्सन भी है सासराम नोतास आप्सन सी बितिया चमपारन आप्सन भी है सहापूर भोजपूर इसका सही तरह सहापूर भोजपूर बिहार प्रादेशिक सम्मेलन का प्रथम अधिवेशन पठना में कब हुआ था? आप्सने 1906 भी, आप्सन भी 1908, आप्सन सी 1916, आप्सन डी 1908, इसका सही उतरी 1908 बीते दिन हमारे दोरा पुछे के सवाल का आप लोगों में से बहुत चारे लोगों न अपना जवाब हमें मारे कॉमेंट सक्सन बॉक्स में ले कर दिया था, जिन्होंने हमारे दोरा पुछे के सवाल का जवाब दिन के नाम है इसके साथ ही भरत्यात के सवाल के और आज का सवाल है बिहार के पाड़म पर एक पक्वान में आपका कौन सा फेवरेट है? आप अपना जवाब हमें मारे कॉमेंट सक्सन बॉक्स में लेकर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बनी रहने के लिए देखते हैं बिहारी न्यूज और साथ ही अगर आप यूटूब से देखने हैं तो चैनल को लाइक अना और सब्सक्राइब और अगर आप फेस्टूब से देखने हैं तो फेच को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद